अवश्कार कारकम्य उपस्तित देश के ग्रह मंत्री स्री अमेद ब्याई शाह अन्यवान निखोबार के उपराजपाल Chief of Defense Staff हमारी तीनों सेनाओं के द्रक्ष महादेर्शक, भारती त्रक्षक कमांडर इन चीफ हंडमान अवन निकोबार कमान समस्ता धिकारिगान परम वीर चक्र विजेता वीर जमानों के परिवारों के सदश्चगान अन्य महानुभाव देवी और सज्जनो आज नेताजी सुभास की जन्मजेंती हैं देश पराक्रम दिवस के रूप में इस परिणा दिवस को बनाता है सभी देश वाचियों को पराक्रम दिवस की अनेक अनेक शुपकामनाएं आज पराक्रम दिवस पर अन्यमान निकोबार द्विप समू में नई सुभह की रस्मियां एक नया इतिहास लिख रही है और जब इतिहास बनता है तो आने वाली सदियां उसको आस्मरन भी करती हैं आकलन भी करती हैं मुल्यांकन भी करती हैं और अभीरत प्रेणना पाती रहती हैं आज अंडमान निकोबार के 21 द्विपों का नामकनन हुआ है इन 21 द्विपों को अब परम वीर्चक्र विजेताओं के नाम से जाना जाएगा जिस द्विप पर नेताजी सुभाज चंद्र बोज रहे थे वहां उनके जीवन और योगदानों को समर्पित एक प्रेणना स्थली एक समारक का भी आजचला न्यास हुआ है आज के इस दिन को आजहादी के अमरित काल के एक महत्वकुन अध्याय के रुप में आने वाली पीडियां याग करेगी नेताजी का इस मारक शहीदों और वीर जवानों के नाम पर ये द्वीप हमारी युवाओं के लिए आने वाली पीडियों के लिए एक चिरंतर प्रेणा का स्थल बनेंगे मैं अन्यमान निकोबार के दी समू के लोगों को और सभी देश्वाच्यों को इसके लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ मैं नेताजी सुभाष और परंबीर चक्रविजेता योध्धाओं को स्रद्धापुर्वक नमन करता हूँ भाई और भेनों अन्डमान की ये धर्ती वो भूमी है जिसके आसमान में पहली बार मुक्त तिरंगा फैरा था इस धर्ती पर पहली आजाद भारतिय सरकार का गठन हुआ था इस सब के साथ अंडमान की इसी धर्ती पर वीर सावरकर और उनके जैसे अंगिनत विरों ने देश के लिए तप तितिक्षा और बलीदानों की पराकास्टा को छुआ था सेलूलर जेल की कोठरियां उस दिवार पे जड़ी हुई हर चीज आज भी अप्रतीम पीड़ा के साथ साथ उस अभूत्पुर्वत जजबे के स्वर वहां पहुंचने वाले हर चीजी के कान में पढ़ते हैं सुना ही पढ़ते हैं लेकिन दुर्भाग्य से स्वतंत्रता संग्राम के उन स्मृत्यों की जगर अन्नमान की पहचान को गुलामी की निसानियों से जोड़ कर रखा गया था हमारे आइलेंड्स के नामों तक मैं गुलामी की छाप थी पहचान थी मेरा सवभाग्य है कि चार-पांच साल पहले जब मैं पॉर्ट प्लेयर आया गया था तो वहां मुझे तीन मुख्य आइलेंड्स को भारतिये नाम देने का आउसर मिला था आज रोस आइलेंड नेताजी सुभाज चंद्र बोज दिब बन चुका है हैवलोक और नील आइलेंड स्वराज और सहीद आइलेंड बन चुके हैं और इसमें भी दिल्चस्प ये कि स्वराज और सहीद नाम तो खुद नेताजी का दिया हुआ था इस नाम को भी आजादी के बाद महत्वन नहीं दिया गया था जब आजाद हिंद फोज की सरकार के 75 वर्ष पूरे हुए तो हमारी सरकार ने इन नामों को फिर से स्थापित किया था साथ क्यों आज 21 सदी का ये समय देख रहा है कि कैसे जिन नेताजी सुभास को आजादी के बाद भूला देने का प्रयास हुआ आजदेश उनी नेताजी को पल पल याद कर रहा है अन्नमान में जिस जगह नेताजी ने सबसे पहले तिरंगा फैराया था वहां आज गगन चुम्बी तिरंगा आजाद हिंद फोज के पराकरम का गुणगान कर रहा है पूरे देश में और देश के कोने कोने से जब लोग यहां आते हैं तो समंदर किनारे लहराते तिरंगों को देखकर उनके दिलों में देश भक्ति का रुमाच भर जाता है अब अन्नमान में उनकी याद में जो मुजियम और समार्ग बनने जा रहा है वो अन्डमान की यात्रा को और भी स्मर्णिय बनाएगा 2019 में नेताजी से जुड़े ऐसे ही एक मुजियम का लोखार्पन दिल्ली के लाल किले में भी हुआ था आज लाल किला जाने वाले लोगों के लिए वो मुजियम एक प्रकार से हर पीड़ी के लिए प्रेरणास्थली की तरह है इसी तरह बंगाल में उनकी 125 वी जेंती पर विशेश आयोजन हुए थे देश ने इस दिन को पूरे धुम धाम से सलिप्रेट किया था उनके जन्म दिवस को पराकरम दिवस के रूप में गोशित किया गया यानि बंगाल से लेकर दिल्ली और अंड़मान तक देश का ऐसा कोई हिस्सा नहीं है जो नेताजी को नमन कर रहा हो उनकी विरासत को संजोन रहा हो साथियों बीते आठ नव वर्षों में नेताजी सुभासंद्र बोस्त के जुड़े ऐसे कितने काम देश में हुए हैं जिनने आज़ादी के तुरंद बात से हो जाना चाहिए था दिखो समय नहीं हुआ देश के एक हिस्से पर आज़ाद भारत की पहली सरकार 1943 में बनी थी इस समय को अब देश जादा गवरव के साथ स्विकार कर रहा है जब आज़ाद हिन सरकार के गठन के 55 वर्ष पुरे हुए तब लाल किले पर देश ने जन्ना भारा कर नेता जी को नमन किया था दसकों से नेता जी के जीवन से जुड़ी फाइलों को सारवजेनिक करने की मांग हो रही थी ये काम भी देश ने पूरी स्रधा के साथ आगे बढ़ाया आज हमारी लोकतांकते संस्ताओं के सामने कर्तव्य पत पर भी नेता जी बोष की भव्य पतिवा हमें हमारे कर्तव्यों की याद दिला रही है मैं समझता हूँ ये काम देश हित्में बहुत पहले हो जाने चाहिए थे क्योंकि जिन देशों ने अपने नायक नाईकाओं को समय रहते जन्मानत से जोड़ा सांजे और समर्थ आदर्स गड़े वो विकास और राष्ट निर्वान की दोर में बहुत आगे गए इसलिए यही काम आजादी के अम्रित कान में भारत कर रहा है जी जान से कर रहा है साथियों जिन 21 द्विपों को आज नया नाम मिला है उनके इस नाम करण में भी गंभीर संदेश छिपे हैं यह संदेश है एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना यह संदेश है देश के लिए दिये गए बलिदान की अमर्ता का संदेश वयम अमृतस्य पुत्राहा और यह संदेश है भारतिय सेना के अद्वितिय शौरिय और पराक्रम का संदेश जिन 21 परंबीर चक्रविजेताओं के नाम पर इन दीपों को जब जाना जाएगा उन्होंने मात्र भूमि के कन कन को अपना सब कुछ माना था उन्होंने भारत मा की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व न्योचावर कर दिया था वे भारतिय सेना के हैं वे वीर सिपाई देश के अलग-अलग राज्यों से थे अलग-अलग भाषा बोली और जीवन सैली के थे लेकिन मा भारती की सेवा और मात्र भूमि के लिए अटूट भक्ती उन्हें एक करती थी जोडती थी एक बढाती थी एक लक्ष एक राह एक ही मक्सद और पुर्ण समर्पन साथियों जैसे समंदर अलग-अलग दीपों को जोडता है वैसे ही एक भारत स्रेष्ट भारत का भाव भारत मा की हर संतान को एक कर देती है मेजर सोमनाज शर्मा, पिरू सीं, मेजर सैतान सीं से लेकर कैप्टन मनोज पांडे सुवेदार जोगिंदर सीं और लांच नायक अलबट एक कातक भीर अब्दुल हमीद और मेजर रामस्वामी परमिश्वन से लेकर सभी 21 परंवीर सब के लिए एक ही संक्र बथा राष्ट सर्वप्रधम, इंडिया फार्ष्ट, उनका ये संकल्प जब इन वीपों के नाम से हमेशा के लिए अमर हो गया है, करगिल युद में ये दिल मांगे मौर का विजय गोश्ट करने वाले केप्टन विकरम, इनके नाम पर अन्दमान में एक पहड़ी भी समर्पित की जा रही है, भाई और भेनों, अन्दमान निकोबार के द्वीपों का ये नाम करन, उन परमवीर चक्र विजयताओं का सम्मान तो है, पूरब से पस्चिम, उत्तर से दक्षिन, दूर सुदूर, समंदर हो या पहाड, इलाका निर्जन हो या दुर्गम, देश की सेनाएं, देश के कण कण की रक्षा में तैनात रहती है, आजादी के तुरंद बात से ही, हमारी सेनाओं को युद्धों का सामना करना पड़ा, हर मोके पर, हर मोर्चे पर, हमारी सेनाओं ने अपने शौर्य को सिद्ध किया है, ये देश का कर्टव्य था, कि राष्ट रक्षा, इन अभियानों में स्वयम को समर्पित करने वाले जवारों को, सेना के योगदानों को ब्यापक स्तर पर पहचान दी जाएं, आज देश उस कर्टव्य को, उस जिम्मेदारी को पूरे करने का हर कोशिश प्रयास कर रहा है, आज जवानों और सेनाओं के नाम से देश को पहचान दी जा रही हैं, साथियों, अन्नमान एक ऐसी धरती है, जहाँ पानी, प्रकृती, परियावरा, पुर्शार्थ, पराक्रम, परंपरा, परियतन, प्रभोधन और प्रेरना, सब कुछ है, देश में ऐसा कौन होगा, जिसका मन अन्नमान आने का नहीं करता है, अन्नमान का सामर्थ बहुत बड़ा है, यहाँ पर अथा अवसर है, हमें इन अवसरों को पहचानना है, हमें इस सामर्थ को जानना है, बीते आठ वर्षों में देश ने इस दिशा में लगातार प्रयास किये हैं, कोरोना के जटकों के बाद भी परियाटरंग छेत्र में अम इन प्रयासों के परणाम दिखाई देने लगे हैं, दो हजार चाउदा में देश भर्षे जितने परियाटक अन्नमान आते थे, दो हजार बाईस में उससे करीब करीब दो गुने लोग यहां आए हैं, यानि परियाटकों के संक्या दो गुनी हुई हैं, तो परियाटरंग से जुड़े रोजगार और आए भी बड़े हैं, इसके साथ ही एक और बड़ा बड़लाव बीते वर्षों में हुआ है, पहले लोग केवल प्राकृतिक संदर्य के बारे में, यहां के बीचीज के बारे में सोचकर अन्दमान आते थे, लेकिन अब इस पहचान को भी विस्तार मिल रहा है, अब अन्दमान से जुड़े स्वाधिन्ता इतिहास को लेकर भी उत्सुकता बढ़ रही है, अब लोग इतिहास को जानने और जीने के लिए भी यहां आ रहे हैं, साथ ही अन्दमान निकोबार के दिप हमारी सम्रिद्द आदिवासे परंपरा की धर्ती भी रहे हैं, अपनी विरासत पर गर्व की भावना इस परंपरा के लिए भी आकर्शन पैदा कर रही है, हम नेता जी सुपाचंद्र बोश से जुड़ी समारक और सेना के स्वर्यक और सम्मान देश वाचियों में यहां आने के लिए नई उत्सुकता पैदा करेगा, आने वाले समय में यहां पर्यटन के और भी असिम आउसर पैदा होंगे, साथियों हमारे देश की पहले की सरकारों में खासकर विकृत वैचारिक राजनीती के कारण, दस्तकों से जो हीन भावना और आत्म विश्वात की कमी रही उसके कारण देश के सामर्थ को हमेशां अंडरेस्टिमेट किया गया, चाहे हमारे हिमालई राज्य हो, विशेश कर पुर्वत्तर के राज्य हो, या फिर अन्नमान निकोबाज जैसे समुद्री द्वीप शेत्र, इने लेकर ये सोच रहती थी, कि ये तो दूर दराज के दुर्गम और आप्रसंगी के लाके हैं, इस सोच के खारण, ऐसे ख्षेत्रों की दसकों तक उपेक्षा हुई, उनके विकास को नजर अंदाज किया गया, अन्नमान निकोबाज जैसे समुद्री शाक्षी रहा है, दुनिया में ऐसे कई देश हैं, ऐसे कई विक्सित दीप हैं, जिनका आकार हमारे अंदमान निकोबार से भी कम है, लेकिन चाहिज सिंगापोर हो, माल्दीव हो, सैसेल्स हो, ये देश अपने समसाधनों के सही इस्तिमाल से, तुरियम का एक बहुत बड़ा आकर्षन का केंदर बन गए, पूरी दुनिया से लोग इन देशों में परियटन और बिंदेश से जुड़ी संभावनाओं के लिए आते हैं, ऐसी ही सामर्थ भारत के द्वीपों के पाद भी है, हम भी दुनिया को बहुत कुछ दे सकते हैं, लेकिन कभी पहले उस पर धान नहीं दिया गया, हाला तो ये थे, कि हमारे यहां कितने द्वीप हैं, कितने टापू हैं, इसका हिसाब किताब तक नहीं रखा गया था, आज देश इस और आगे बढ़ रहा है, अब देश में प्राकृतिक संतुलन और आदुनिक संसाधनों को एक साथ आगे बढ़ाया जा रहा है, हमने सम्मरीन अप्टिकल फाइबर के जर्ये अंदमान को तेज इंटरनेट से जोडने का काम शुरू किया, अब अंदमान में भी बाकी देश की तरह ही तेज इंटरनेट पहुंचने लगा है, डिजिटल पेमेंट और दूसरी डिजिटल सेवाओं का भी यहां तेजी से विस्तार हो रहा है, इसका भी बड़ा लाब अंदमान आने जाने वाले टूरिस्टों को हो रहा है, साथियों, अतीच में अंदमान निकोबार ने आजहादी की लड़ाई को नई दिशा दी थी, उसी तरह भविश में ये खेत्र देश के विकास को भी नई गति देगा, मुझे विश्वास है, हम एक ऐसे भारत का दिर्वान करेंगे, जो सक्षम होगा, समर्थ होगा, और आज़ूनिक विकास की बुलिद्दियों को छूएगा, इसी कामना के साथ एक बार फिर नेताजी सुभास और हमारे सभी वीर जवानों के चर्णों में नमन करता हूँ, आप सबको पराक्रम दिवश की बहुत बहुत शुब कामना है, बहुत बहुत धन्यवाद, पराक्रम झाल